हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by Rajput Sunny के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम देखेंगे भारतीय तर्कशास्त्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्विज के रूप में जो है, तो आइए देखते हैं। जब हम मन या मनस ज्ञान इंद्रियों से जुड़ी और वह इस दुनिया की वस्तुओं का ज्ञान ज्ञान इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहेंगे? जब हम अपने ज्ञान इंद्रियों से ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसे प्रत्यक्ष या परसेप्शन कहते हैं। अगला, जब हम भौतिक दुनिया के ऊपर का अनुभव करके ज्ञान प्राप्त करते हैं तो अनुभव को शब्दों में नहीं डाला, जिन अनुभवों को शब्दों में नहीं डाला जा सकता उसे क्या कहेंगे? उसे हम निर्विकल्पा कहते हैं, जो समझ से परे हो, जिसे शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता। अगला है, लौकिक भी, अलौकिक भी कह सकते हैं। अगला, जब हम कोई वस्तु या उसके गुण या फीचर को अवलोकित करके नई ज्ञान को प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे सविकल्प या डिस्क्रिमिनेट परसेप्शन कहते हैं कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं, उसके गुणों को अवलोकन करके तब ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसे सविकल्प या डिस्क्रिमिनेट परसेप्शन कहते हैं। अगला, सविकल्प के अंतर्गत शामिल है तो सविकल्प के अंतर्गत हमारा चक्षु, घना, श्रोता, त्वक और रसना, इन सभी माध्यमों से प्राप्त ज्ञान को हम सविकल्पा के अंतर्गत रखते हैं। अर्थात देखकर, सूंघ के, सुनकर, छूकर या टच करके, टेस्ट करके जो ज्ञान प्राप्त करते हैं उसे सविकल्प के अंतर्गत रखते हैं। तो यहाँ पे सभी सही है। अगला, जब हम ज्ञान इंद्रियों के निकट वस्तु आती है, मन में जाती है और स्वयं के पास पहुंचता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जब हम ज्ञान इंद्रियों से किसी वस्तु को देखते हैं, मस्तिष्क में उसका विचार बनाते हैं और उससे ज्ञान प्राप्त करते हैं तो इस प्रक्रिया को सन्निकर्षण सन्निकर्षण कहते हैं। अगला, अलौकिक अलौकिक के अंतर्गत शामिल किया जा सकता है। तो हमारा अलौकिक को तीन भागों में विभाजित किया गया, सामान्य लक्षणा, ज्ञान लक्षणा, योगजा। तो ये हमारे सभी सही हैं। अगला, जब किसी वस्तु के सामान्य लक्षण के माध्यम से सार्वभौमिक हो, जो वस्तु सार्वभौमिक हो उसके माध्यम से ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? सामान्य लक्षण जो सभी जगह पाया जाता है, सार्वभौमिक हो, ऐसे ज्ञान को हम सामान्य लक्षण के अंतर्गत रखते हैं। अगला, जब हम भविष्य और भूत के बारे में जान सकते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो जब कोई व्यक्ति भूत या भविष्य के बारे में जान लेता है तो उसे योगजा कहते हैं। अर्थात योग के माध्यम से साधु तपस्वी देखिए भूत भविष्य जान लेते हैं तो उसे योगजा कहते हैं। अगला, जब हम किसी एक ज्ञान इंद्रिय के कार्य को दूसरी ज्ञान इंद्रिय के अंतर्गत करके ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहते हैं?
जैसे हम बर्फ को छूकर यह बता सकते हैं कि बर्फ बहुत ठंडा है, तो यह ज्ञान लक्षणा होगा, अर्थात जीभ से न छूकर उसको हम टच करके हाथों से तो यह जान लेते हैं कि बर्फ ठंडा या पानी गर्म है आदि से। अगला, अनुमान के अंतर्गत शामिल है। अनुमान हमारा पूर्ववत भी होता है, शेषवत, समानत्योदृष्टा, ये तीनों टाइप के अनुमान होते हैं, तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। अगला, जब हम बादल को देखकर बारिश का अनुमान लगाते हैं तो यह किस प्रकार के अनुमान के अंतर्गत आता है? तो यह हम बादल को देखकर पहले यह अनुमान लगा लेते हैं कि बारिश होने वाली है, तो यह पूर्ववत के अंतर्गत आता है। अगला, जब हम फर्श पर कलर को देखकर यह अनुमान लगाते हैं कि पुताई हुआ होगा या तो होली हो, तो इस प्रकार के अनुमान को क्या कहेंगे? तो इस प्रकार के अनुमान को शेषवत कहते हैं। या हम किसी तालाब के मटमैले पानी को देखकर यह बताते हैं कि अभी अभी बारिश हुई है, तो यह भी शेषवत के अंतर्गत आएगा। अगला, जहाँ धुआँ होता है वहाँ आग होती है का अनुमान हमारा किस अनुमान के अंतर्गत आता है? तो जब जहाँ एक निश्चित संबंध पाया जाता है तो ऐसे अनुमान को हम समानतोदृष्टा कहते हैं। जैसे जहाँ धुआँ होता है वहाँ आग जरूर होती है। अगला, किसके द्वारा हम साध्य या मेजर टर्म को निर्धारित करते हैं? तो प्रीमाइस वन में हेतु को निकालने के बाद बचे हुए भाग को मेजर टर्म कहते हैं। अगला, किसके द्वारा हम हेतु मिडिल टर्म का निर्धारण करते हैं? तो मिडिल टर्म का निर्धारण प्रिसेप्शन वन पी वन में और पी टू में जो कॉमन होता है उसको हम मध्यमान मिडिल टर्म या हेतु या लिंगा कहते हैं। अगला, किसके द्वारा पक्ष या माइनर टर्म का निर्धारण करते हैं? तो मिडिल टर्म के निकालने के बाद जो बचा हुआ परिसर पी टू परिसर दो में बचे हुए भाग को हम माइनर टर्म कहते हैं। अगला, निष्कर्ष में शामिल होता है साध्य एवं पक्ष, साध्य एवं हेतु, हेतु एवं पक्ष या सभी। तो निष्कर्ष में हमारा साध्य एवं पक्ष अर्थात माइनर एवं मेजर टर्म शामिल होते हैं, जबकि मिडिल टर्म कट जाता है। तो राइट आंसर हमारा ये हो जाएगा। जैसे सभी बालक अच्छे हैं, सभी बालक अच्छे हैं, राम एक बालक है, तो बालक हमारा मिडिल टर्म हो जाएगा या कट जाएगा। तो निष्कर्ष हमारा निकलेगा कि राम एक अच्छा है, राम अच्छा है। तो यहाँ अच्छा हमारा मेजर टर्म और राम हमारा माइनर टर्म होगा। तो इससे निकलता है कि राम हमारा, राम अच्छा है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। साध्य एवं पक्ष, मेजर एवं माइनर टर्म से निष्कर्ष की प्राप्ति होती है। अगला, जहाँ पर हमें सकारात्मक निष्कर्ष प्राप्त होता है अनुमान के माध्यम से, तो वहाँ पर किस प्रकार का अनुमान होता है? तो जहाँ हमारा तो वहाँ पे केवला अनुयायी या पॉजिटिव इन्फ्रेंस प्रकार का अनुमान होता है, जहाँ पे हमें सकारात्मक निष्कर्ष प्राप्त होते हैं अनुमान के माध्यम से। अगला, जब हम अनुमान के माध्यम से नकारात्मक निष्कर्ष प्राप्त करते हैं तो उसे किस प्रकार के अनुमान के अंतर्गत रखते हैं? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, केवला व्यतिरेकी या पॉजिटिव नेगेटिव इन्फ्रेंस। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा, केवला व्यतिरेकी। अगला, जब हम सकारात्मक एवं नकारात्मक अनुमान को आपस में मिलाकर निष्कर्ष निकालते हैं या प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे पॉजिटिव या नेगेटिव इन्फ्रेंस कहते हैं या केवला व्यतिरेकी कहते हैं या अन्वय व्यतिरेकी कहते हैं। अगला, वेदों में जो लिखा है वह किसी के द्वारा कहा जाता है। जब वेदों में कुछ लिखा है और उसे कह, कहा जाता है और किसी अन्य के द्वारा वही तथ्य को लिखा जाता है तो उसे क्या कहेंगे? तो, तो उसे वेदिका या अलौकिका कहते हैं। जो वेदों में लिखा है वह किसी अन्य के द्वारा कहा जाता है और किसी अन्य के द्वारा ही लिखा जाता है तो उसे वेदिका के अंतर्गत रखते हैं। अगला, जब हम दुनिया के बातों को जानकारी या विश्वसनीय तत्वों के माध्यम से प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा लौकिका। अलौकिका ये गलत है कि जब हम दुनिया के बातों की जानकारी या दुनिया के विषय में प्रत्यक्ष रूप से देखकर विश्वसनीय तथ्यों से माध्यम से ज्ञान प्राप्त करते हैं या जानकारी प्राप्त करते हैं तो उसे लौकिक या प्रत्यक्ष जो दिखाई देता है उसे कहते हैं लौकिक। अगला, जो हमें अंतरात्मा के माध्यम से प्राप्त ज्ञान होता है और जो आंतरिक सत्य होता है, यहाँ अंतरिक्ष नहीं आंतरिक, आंतरिक सत्य होता है जिस पर कोई प्रश्न नहीं खड़ा कर सकता, उसे हम किसमें शामिल करते हैं? तो उसे हम श्रुति के अंतर्गत रखते हैं। जैसे कि बौद्ध धर्म में, में गौतम बुद्ध ने जो आदेश दिए हैं उसे हम श्रुति के अंतर्गत रखते हैं, उस पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं खड़ा करता। अगला, ऐसा ज्ञान जो हमें याद करके प्राप्त होता है, जो कि हमारे मेमोरी में पहले से ही होता है, तो इसे हम क्या कहेंगे? जो हमारे मस्तिष्क में पहले से ही उपस्थित ज्ञान को याद करके फिर से रिवाइज याद करना स्मृति के अंदर आता है। अगला, जैसे कि हम लोग पढ़े हुए रहते हैं और एग्जाम हॉल में याद करते हैं इफेक्ट कहाँ से आया है, तो हमारा स्मृति के अंदर आएगा। अगला, साध्य और पक्ष, मेजर और माइनर टर्म में जो संबंध होता है उसे निष्कर्ष की प्राप्ति होती है, उसे क्या कहते हैं? तो साध्य और पक्ष से प्राप्त निष्कर्ष को हम व्याप्ति या इनवेरिएबल रिलेशनशिप कहते हैं। अगला, तो हमारा यहीं समाप्त होता है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।